हेलो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं निशाली यूर पर्सनल कंसर्टिंट में सीवेसी वोट एक्जैम 2019 की बात करें क्लास 10 क्लास 12 रेग्लर स्टूडेंट और प्राइविट स्टूडेंट्स मैं दोनों को एक बात कहना चाहूंगा कि जो भी स्टूडेंट नकल सामगरी ले जाने की फिराक में हैं नकल करने की फिराक में मा憑लो वगैऱा या चिटिंग की पड़ूड य सीटिंग करेंगे तो आपको बता दे सक्ति बहुती बरती जाली है बहुती स्टिक्ट एक्शन लिए जाएगा अगर आप पकड़े गए सीधा रस्टिकेड आपको किया जाएगा अगर आप पकड़े गए सीधा आपको रस्टिकेड किया जाएगा आपको बता देजिए न्यूस सामने आ रही है कि एक बेंच पर दो से अधिक छात्र नहीं होने चाहिए CBS ने सारे स्कूल, सारे सेंटर जो हैं, एक्जामनेशन सेंटर हैं, वहाँ पे निर्देश दे दिया है कि एक बेंच पे दो से ज्यादा स्टूडन्ट नहीं बैठेंगे, ठीक है, और अगर जो छोटा क्लास होगा, वहाँ पे 24 स्टूडन्ट को बढ़ाया जाएगा, अगर ब नकल ले जाने की सोच रहे हैं, तो ये सब मत ले जाईएगा, अगर पकड़े गें, तो आपको सीधा रस्टिकेट किया जाएगा, आप कोई भी एक्जाम दे नहीं पाएंगे, ये ना सोचिएगा कि वही एक्जाम नहीं दे पाएंगे, दूसरा दे दे देंगे, बाद में कमपार्टमेंट दे देंगे, उस पेपर में फैल हो जाएंगे, तो ऐसा मत सोचिएगा, कोई भी पेपर आप दे नहीं पाएंगे, सीधा सीधा रस्टिकेट कर दिया जाएगा, ठीक है, तो नकल करने के फिराक में हैं, जाए आप रैगुलर बोर्ट के स्टूडेंट हो, या प्राइविट बोर्ट के स्टूडेंट है, किस चीट वगएरा हम लेके जाएंगे एक्जाम वाले दिन, तो मत लेके जाएगा, मैं न्यूस की लिंग आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइट कर दूँगा, आप महां से देख सकते हैं, बाकी इस टॉपिक क रिगार्डिंग कुछ आपको पूछना तो आप कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं, आपके कमेंट के रिपलाइ देने की कोशिश करूँगा, वीडियो बसंद आए दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें, हो सके तो मेरे चैनल को सब्स्राइब करें, थैंक्यू जै जै भारत